हेलो दोस्तों, मैं लौट के आ चुका हूँ Martial God के एक न्यू एपिसोड के साथ। अब तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह की न्यू वीडियो डेली देखने के लिए। अब तक हमने Martial God में देखा कि Chu Feng एक न्यू मेथड जिसका नाम प्लांट सर्चिंग मेथड है उसको कल्टीवेट कर लेता है और आखिरी में हमने देखा था कि वो सारे लोग ईस्टर्न सी रीजन में एंटर हो जाते हैं और आखिरी में हमने देखा था कि वो सारे लोग खाना खाने के लिए एक रेस्टोरेंट की तरफ जाने लग जाते हैं। तभी आज के एपिसोड में हमें दिखाया जाता है वो सारे लोग उस रेस्टोरेंट की तरफ जाने लग जाते हैं। तभी दिखाया जाता है Chu Feng के पास जेंगतियान आ जाता है और जेंगतियान Chu Feng को बोलने लगता है, जूनियर Chu Feng मुझे तुमसे कुछ प्राइवेट में बातें करनी है।
तभी हमें दिखाया जाता है Chu Feng शुरुई शू में और यानुशेंग को कहने लगता है कि तुम लोग रेस्टोरेंट के अंदर जाके खाने को ऑर्डर करो, मैं थोड़ी देर बाद आ रहा हूँ।
और
तभी Chu Feng का बात सुन के जेंगतियान भी कहने लगता है, जूनियर Chu Feng तुम थोड़ा रुको, मैं भी तुम्हारे साथ जाने वाला हूँ। तभी हमें दिखाया जाता है उधर एक बहुत ही बड़ा कैरियर आ जाता है। तभी हमें दिखाया जाता है उस कैरियर से बहुत सारे लोग नीचे उतर जाते हैं और उन लोगों को देख के उधर खड़े हुए बहुत सारे लोग बातें करने लग जाते हैं। ये तो बहुत ही पावरफुल लोग है, ये लोग तो सेंसु डायनेस्टी से है। मैंने ये भी सुना है दो दिन पहले सेंसु डायनेस्टी से दो प्रिंस आए थे जो four level of heavenly realm में थे और उन दोनों ने आसानी से फोर सी एकेडमी ज्वाइन कर लिया था। मैंने नहीं सोचा था कि आज सेंसु डायनेस्टी से एक fifth level of heavenly realm का बंदा इधर आएगा। तभी दिखाया जाता है उस प्रिंस का कोई सर्वेंट सारे लोगों को प्रिंस के रास्ते से हटाने लग जाता है और कहने लग जाता है अगर तुम लोग प्रिंस के रास्ते में आओगे तो तुम लोग इधर ही मारे जाओगे। तभी उस आदमी का बात सुन के Chu Feng गुस्से में आ जाता है और कहने लगता है ये लोग क्या मेरे हाथों इधर मरना चाहते हैं। तभी Chu Feng को जेंगतियान कहने लग जाता है जूनियर Chu Feng तुम थोड़ा शांत हो जाओ और हम बातें करने के लिए दूसरी जगह जाते हैं। तभी हमें थोड़ी देर बाद Chu Feng और जेंगतियान को एक दूसरी जगह में दिखाया जाता है जिधर Chu Feng जेंगतियान को कहने लगता है सीनियर जेंगतियान आप इधर कुछ भी फ्रीली मुझे कह सकते हैं। तभी जेंगतियान Chu Feng को कहने लग जाता है Chu Feng मुझे तुम्हारी एक मदद चाहिए और क्योंकि मैं जानता हूँ तुम ऐसे नेचर के बंदे हो कि तुम इस ईस्टर्न सी रीजन के सारे जगहों में जर्नी करना चाहोगे, मैं सही कह रहा हूँ ना Chu Feng? और Chu Feng को एक लोकेट जैसा कोई सिंबल दिखा के कहने लग जाता है Chu Feng तुम इस जर्नी में अगर तुम्हें ये सिंबल दिख जाएगा तो मुझे जरूर बताना। तभी Chu Feng जेंगतियान को पूछने लग जाता है सीनियर जेंगतियान ये कैसा सिंबल है और आपको किधर मिला है। तभी जेंगतियान Chu Feng को बताने लग जाता है मैं तुम्हें रियली बताऊँ तो मुझे भी अच्छी तरीके से याद नहीं है इसके बारे में, मगर मैं जब सिक्स ईयर का था तब मेरी आंखें खुली थी प्रोविंस में और तब मैं अपनी सारी मेमोरी भूल गया था तब तक, और तब मेरे पास सिर्फ ये, ये पेंडेंट और मेरा मिस्ट्रेस टेक्निक था और मुझे ऐसा लगा था कि मैं इस कॉन्टिनेंट का नहीं हूँ।
नाइन
और Chu Feng मेरे पास यही पेंडेंट है जिसकी मदद से मैं अपने पास के बारे में जान सकता हूँ। अगर तुम्हें इस पेंडेंट के बारे में कुछ पता चले तो मुझे ज़रूर बता देना। तभी Chu Feng जेंगतियान का ये सारे बातें सुन के कहने सोचने लग जाता है, सीनियर जेंगटियन का भी बैकग्राउंड इतना भी सिंपल नहीं है। मैंने पहले सोचा था कि सीनियर जेंगटियन ने ये फॉरबिडन मिस्ट्रेस टेक्निक को खुद ही हासिल किया है, मगर तो ये उनके साथ पहले से ही था।
और एक छह साल का बच्चा एक अनजान जगह में अपने फादर और मदर के बिना कैसे बिताया होगा, ये मुझे सोच के भी बहुत ही बुरा लग रहा है अभी। तभी शूफेंग जेंगटियन को कहने लगता है, ब्रदर जेंगटियन, मैं आपको इसमें मदद जरूर करूंगा और आप इस पैटर्न को आप ही रखिए क्योंकि मैं इस पैटर्न को मेमोराइज कर चुका हूँ। तभी हमें दिखाया जाता है शूफेंग और जेंगटियन थोड़ी देर पहले जिस जगह में थे उधर एक बहुत ही बड़ा धमाका सुनाई देता है, जिसको देख के शूफेंग भी हैरान हो जाता है। तभी हमें उस जगह का सीन दिखाया जाता है जिधर सुरुई जियानु शेंग को कहने लग जाता है, ब्रदर क्या आप ठीक है? तभी जियानु शेंग कहने लगता है, मैं ठीक हूँ। तभी हमें दूसरी तरफ सेंचू डायनेस्टी के लोगों को दिखाया जाता है और सेंचू डायनेस्टी का प्रिंस कहने लग जाता है जियानु शेंग को, तुम तो बहुत ही एरोगेंट हो, इसलिए मैंने सोचा था तुम थोड़ा पावरफुल होगे, मगर तुम तो एक कूड़े हो और तुम्हारा सरनेम जियान है ना। तभी जियानु शेंग गुस्से से कहने लगता है, तो क्या करोगे? तभी वो बंदा फिर से कहने लगता है, इसका मतलब तो तुम जियान डायनेस्टी से हो, तुम क्या एक इनहेरिटेड ब्लड लाइन के वर्दी भी हो? तभी इस बात पे जियानु शेंग गुस्से में आ जाता है, मगर सुरुई जियानु शेंग को रोक लेती है और कहने लगती है, जियानु शेंग तुम थोड़ा शांत हो जाओ, शूफेंग और जेंगटियन के आने के बाद हम आसानी से सेंटू लैंग को आसानी से संभाल सकते हैं। और इससे हमें पता चलता है इस बंदे का नाम सेंटू लैंग है। तभी सूरी का बात सुन के जियानु शेंग भी अपने मन में सोचने लगता है, मुझे थोड़ा शांत होना होगा और मुझे इधर थोड़ा होल्ड बैक करना होगा। अगर शूफेंग और जेंगटियन के आने से पहले ही सुरुई और सुमे हर्ट हो जाएंगे तो मैं कैसे ब्रदर शूफेंग को इसके बारे में एक्सप्लेन करूंगा। तभी दिखाया जाता है कोई एक बंदा सेंटू लैंग को कहने लग जाता है, माय लॉर्ड आप रुक जाइए, ये मेरी सारी गलती है। तभी सेंटू लैंग उस बंदे को कहने लगता है, तुम कौन हो? तभी वो बंदा कहने लगता है, माय लॉर्ड मैं इस रेस्टोरेंट का ओनर हूँ। तभी दिखाया जाता है सेंटू लैंग का एक सर्वेंट उस आदमी के पास आ जाता है और कहने लगता है, तुम ही क्या इस रेस्टोरेंट के ओनर हो? तुम्हारी कैसे हिम्मत हुई हमारे प्रिंस के सामने आने की? तभी सेंटुलन उस आदमी को कहने लगता है, तुम अच्छे से उसे बात करो। तभी दिखाया जाता है सेंटुलन ही उस आदमी के आगे आ जाता है और कहने लगता है, तुम्हारी कैसे हिम्मत हुई मेरे सामने आने की और तुमने मेरे लिए एक अच्छा सा रूम भी अरेंज नहीं कर, कर पाया, इसके बावजूद भी तुम मेरे सामने कैसे आ गए हो। तभी वो आदमी भी सेंटुलन की तरफ देख के बहुत ही घबराने लग जाता है। तभी सेंटुलन अपनी पावर की मदद से उस आदमी को उधर ही मार देता है, जिसकी वजह से सारों ओर खून फैल जाता है। तभी ये सारा कुछ देख के उधर खड़े बहुत सारे लोग भागने लग जाते और कहने लगते ये तुम एक मर्डरर है, सेंटू डायनेस्टी के सारे लोग मर्डरर होते हैं। तभी दिखाया जाता है सेंटू लैंड
भागते हुए लोगों को कहने लगता है, तुम लोग किधर भाग रहे हो, तुम लोग भी अपने मालिक के साथ एक साथ कब्र में चलो। और ये कह के सेंटू लैंड अपने सारे लोगों को भागते हुए सारे लोगों को मर्डर करने के लिए ऑर्डर दे देता है। तभी सेंटू लैंड के सारे आदमी वो सारे लोगों को बेरहमी से मार डालते हैं, जिसको देख के सुरुई सेंटू लैंड को कहने लगता है, तुम कैसे फ्रीली इनोसेंट लोगों को मार सकते हो, तुम क्या एक ह्यूमन भी हो? तभी सेंटू लैंड कहने लगता है, ऑफ कोर्स मैं नहीं हूँ, मैं उससे भी ऊपर हूँ, मैं एक गॉड हूँ और मैं इधर एक्स्ट्रा जगह ऑक्यूपाई करने लोगों वाले लोगों को मार दिया हूँ, जो मेरे प्लान के आगे आएगा और मेरे टाइम को वेस्ट करेगा, मैं उसको इस तरीके से ही मार डालूंगा।
तभी शू में सेंगतुलैंग को कहने लगती है कि तुम तो एक बीस्ट हो। तभी सुमे का बात सुन के सेंगतुलैंग गुस्से में आ जाता है और कहने लगता है, बीस्ट तुम मैं मुझे कैसे बीस्ट बुला सकती हो, और तुम्हें इसलिए पता भी होना चाहिए एक ट्रू बीस्ट क्या होता है। और ये कह के अपने लोगों को सुरुई और सुमे को पकड़ने के लिए कहता है। तभी दिखाया जाता है उसके लोग सुरुई और सुमे को पकड़ने के लिए जाने वाले होते हैं। तभी दिखाया जाता है सुमे और सुरुई के आगे जियानुसेंग आ जाता है और कहने लगता है, तुम्हारी कैसे हिम्मत हुई इधर आने की, तुम लोग क्या मेरे हाथों इधर मरना चाहते हो।
तभी उधर सुफेंग आ जाता है और उन दोनों बंदों को अपनी पावर से एक ही बार में ही मार डालता है। और तभी सुफेंग उन लोगों को कहने लगता है, तुम लोग क्या हमें मारना चाहते हो और क्या तुम लोग हमें मारने के लिए क्वालिफाई भी करते हो।
तभी अपने लोगों को मरते हुए देख के लैंग गुस्से में आ जाता है और कहने लगता है, तुम्हारी कैसे हिम्मत हुई मेरे लोगों को मारने की, और अपने दूसरे लोगों को सुफेंग को मारने के लिए आगे बढ़ता है।
सेंगटू
मगर सुफेंग आसानी से अपनी पावर की मदद से सारे लोगों को एक ही झटके में मार डालता है।
और इधर ही हमारा आज का एपिसोड एंड होता है। video अच्छा लगा तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.